पर्यावरण व पारिस्थितिकी, environment and ecology, UPSC prelims के लिए बहुत इंपॉर्टेंट। ऑन एन एवरेज अगर 2020 से 2021 तक की हम बात करें तो UPSC अराउंड 20 क्वेश्चन, ऑलमोस्ट 20% जो है वेटेज एनवायरनमेंट का है। बट एनवायरनमेंट में सबसे ज्यादा हमें डिफिकल्टी होती है, पर डिफिकल्टी भी होती है तो हम उस अकॉर्डिंग रिसर्च ना करके एनवायरनमेंट को पढ़ते भी नहीं। आज का ये जो लेक्चर है वह है एनवायरनमेंट के सिलेबस को जो है डिकोड करने के पर्पस से यह लेक्चर है कि वास्तव में एनवायरनमेंट में हमें पढ़ना क्या होता है। वो पढ़ना ही नहीं अपितु उस पढ़ने का हमारा एक सिक्वेंशियली तरीका भी क्या हो, ताकि हमें रट्टा नहीं बल्कि वो चीजें समझ में आए और समझकर हम वो क्वेश्चन कर सके। और उसके लिए पूरे उस सिलेबस को, होल टॉपिक को खोलने के लिए जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वह हेल्पफुल होते हैं। जो ये डिस्क्रिप्शन हो रहा है उसका पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्टिव लिंक में उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कि सिलेबस क्या है। अगर हम सिलेबस की बात करें, सिलेबस को हम एनवायरनमेंट के बेसिक्स, सेकंड लेवल पर बायोडाइवर्सिटी, थर्ड लेवल पर पॉल्यूशन और फोर्थ लेवल पर international protocol, convention, climate change, Indian laws के कंटेक्स्ट में जो है समझ सकते हैं। हम शुरुआत कर रहे हैं जो फोर्थ एस्पेक्ट है climate change, international protocol, international convention और इंडियन लॉज इस कंटेक्स्ट में, उसमें हमारे सिलेबस में क्या है। उसके बाद हम देखेंगे पॉल्यूशन वाले चैप्टर में हमें क्या पढ़ना है, हमें बायोडाइवर्सिटी में क्या पढ़ना है और हमें जो है बेसिक इकोसिस्टम उसमें क्या पढ़ना है, और जो हमने पढ़ा है उसके अलावा भी हमें क्या पढ़ना होता है। बिकॉज UPSC किस एस्पेक्ट से आपको डेफिनेशन पूछ रहा है वह भी हमें देखना है। फर्स्ट अगर हम सिलेबस की बात करें तो सिलेबस में आपका यह part climate change and international protocol और इसके कंटेक्स्ट में कन्वेंशन और अन्य एग्रीमेंट्स, इसमें सबसे पहला पार्ट है आपका बेसिक्स। Climate Change क्या होता है, ग्लोबल वार्मिंग क्या होती है। अब इस ग्लोबल वार्मिंग के लिए जो जिम्मेदार गैसेस हैं, ग्रीन हाउस गैस क्या होती है। अब उस ग्रीन हाउस गैस के कंटेक्स्ट में ही जो विभिन्न टर्मिनोलॉजीज हैं, जैसे ग्रीन हाउस पोटेंशियल, जिस पर UPSC 2019 में मीथेन के कंटेक्स्ट में क्वेश्चन पूछ चुका है। अब इसी में जो ये ग्लोबल वार्मिंग हो रही है उसके कंटेक्स्ट में डिफरेंट कंसेप्ट, Climate_Change के कंटेक्स्ट में अडेप्टेशन और क्लाइमेट रेजिलियंस का, कार्बन फुटप्रिंट, इकोलॉजिकल फुटप्रिंट के कंसेप्ट, कार्बन फिटिगेशन का कंसेप्ट, और इसी कंटेक्स्ट में Climate_Change जो है उसके इंपैक्ट क्या है एग्रीकल्चर पर, सॉइल पर, क्रायोस्फेयर पर, ओशियन पर, ओशियन पर, यह है सब कुछ। जहां हर एस्पेक्ट में मेंस में भी क्वेश्चन हो सकता है तो PRELIMS में भी क्वेश्चन हो सकता है। फिर इस Climate_Change को जो है रोकने के लिए क्या कदम, क्या टेक्निक्स अपनाई जा सकती है। तो Climate_Change है, इसके विपरीत जो ग्लोबल डिमिंग का कंसेप्ट है, इसमें हम जो जियो इंजीनियरिंग और विभिन्न जो माध्यम अपनाते हैं उसके कंटेक्स्ट में जो विभिन्न टर्म्स हैं कि कार्बन कैप्चर क्या है, उस कार्बन कैप्चर के लिए आपके जो विभिन्न तरीके हैं, बायोसिक्वेस्ट्रेशन, जियो सिक्वेस्ट्रेशन, वह पार्ट। और इसी में फिर आपके पास जो विभिन्न तरीके हैं इस कंटेक्स्ट में आयरन फर्टिलाइजेशन के, ओशन एसिडिफिकेशन के, और इसी में आपका जो विभिन्न आपके एरोसोल इंजेक्शन टेक्निक है जहां आप सल्फर डालते हो, वह भी आपके सिलेबस में है। और इसी में जो डिफरेंट मार्केट आधारित तंत्र हो सकते हैं लाइक कार्बन क्रेडिट और कार्बन ऑफसेट, ये क्या है, जो कार्बन ऑफसेट अभी जो वर्तमान में नेट जीरो एमिशन चल रहा है उसमें भी चर्चा में है। यह आपका एक बेसिक मोटा मोटी हुआ है जब हम पढ़ते हैं Climate_Change, केवल एक एस्पेक्ट। फिर उसके बाद आता है आपका Climate_Change और इसके संबंध में विभिन्न इंटरनेशनल एफर्ट 1972 से लेके 2017 तक नहीं 2021 तक। और जब आप एग्जाम देंगे तो स्पेसिफिक मई 2022 तक क्या कदम होने वाले हैं या हो चुके हैं या आगे भी होंगे। अब यह पार्ट जो है सबसे एक डिफिकल्ट है क्योंकि हम इसमें एक सिक्वेंशियली टाइमलाइन को फॉलो नहीं करते हैं, हम उन प्रोटोकॉल्स को आइसोलेशन में देखते हुए रटने की कोशिश करते हैं, जबकि एक सिक्वेंशियली अगर टाइमलाइन है तो हम उस एरा की अगर थिंकिंग को जानते हैं जिस एरा में वो बना था, तो अगर उसके आसपास से भी UPSC क्वेश्चन पूछता है तो हम उस एरा की थिंकिंग के आधार पर क्वेश्चन कर सकते हैं। तो इसमें 1972 की यूएन कॉन्फ्रेंस, बट इस 1972 कॉन्फ्रेंस जो हुई है उसका बेस क्या है, 1948 से 1972 के बीच में क्या हुआ है, या 1948 में भी जब यह विचारधारा आई तो इसका लिंक माल्थस से क्या है, और जो 1960s 70s हैं उसमें हम नियो माल्थुशियन एरा क्यों कहते हैं, इसमें साइलेंट स्प्रिंग क्या है, यह सब कुछ पार्ट। अब इसी से सीक्वेंस है आपका 1992, बट इसमें बीच में क्या हुआ है, वर्ल्ड क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस। अब ये वर्ल्ड क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस है तो इसके भी जो है 1, 2 और थर्ड फेज क्या है।
1983, 1987। अब इस 1992 में जो हुआ है, इसमें जो आपकी रियो कॉन्फ्रेंस हुई है, इसमें जितने भी कन्वेंशन साइन हुए हैं, बाइंडिंग वाले भी और जो आपके नॉन बाइंडिंग एग्रीमेंट्स भी हैं, वो सब पढ़ने होते हैं। और इन सब के अलावा इन सब का अलग से फिर एक सीक्वेंस यूएनसीबीडी, उसके तहत कौन से प्रोटोकॉल, उसकी क्या timeline, UNCCD United Nation Convention to Combat Desertification, मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए अभिसमय, उसकी एक पूरी टाइमलाइन। और इसी में फिर आपका जो यूएनएफसीसीसी है, अब ये जो यूएनएफसीसीसी हो गया तो इसमें फिर विभिन्न जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हुई है, सीओपी हुए हैं, इसका पहला समिट कब हुआ है, ये जो है अनुमोदित रेटिफिकेशन इसका कब हुआ है सदस्य राष्ट्रों के द्वारा, और इसकी जो विभिन्न जो समिट हुई है उन समिट में इंपॉर्टेंट लैंडमार्क्स क्या है। 1997, अब जब क्योटो हो गया है तो ये क्योटो में जो विभिन्न प्रिंसिपल हैं, जो विभिन्न टर्म्स हैं, वो हमें जाननी है, क्योंकि एक सिक्वेंशियल वे में जानना है। और इसी में फिर पूरी टाइमलाइन को लेते हुए 2001, 2002 में क्या हुआ है, 2005 में क्या हुआ है, 2008 में क्या हुआ है, और 2008 में यूएनएफसीसीसी है, तो इससे परे एक और डिफरेंट कंसेप्ट आरईडीडी कैसे इंट्रोड्यूस हुआ है, यह क्या है। फिर इस आरईडीडी में भी फिर डिफरेंट प्रोग्राम्स क्या है, डिफरेंट फंड क्या है। जैसे यहां पर UPSC ने फॉरेस्ट कार्बन पार्टनरशिप फैसिलिटी पर 2014 में क्वेश्चन पूछा है, और ये जो आरईडीडी है यह फाइनलाइज हुआ है आरईडीडी प्लस में दो में UPSC ने क्वेश्चन पूछा है। अब इसी में फिर सीक्वेंस में चलते हुए 2009, फिर 2010 में समिट, और इसमें ग्रीन क्लाइमेट फंड, हरित जलवायु निधि जो इंट्रोड्यूस हुई है, और इसी से फिर 2012 जो आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट यूएन की, और इसमें फिर कौन-कौन से ऑर्गेनाइजेशंस जो है यहां से पुटअप हुए हैं। यहां पर केवल एक सिलेबस डिस्क्राइब किया हुआ, यहां से भी एक टर्म्स जो आ रही है, जो विभिन्न साइन हो रहे हैं एग्रीमेंट्स, विभिन्न जो कमिटीज बन रही है, वो हमें देखनी है। 2013, फिर 2015 पेरिस, इसमें क्या हुआ है, इसमें टर्मिनोलॉजीज क्या है, बिकॉज वहां यह सीक्वेंस ही नहीं, इसमें क्या टर्मिनोलॉजी है, क्या हस्ताक्षर हो रहे हैं, वह आपका एक पूरा पूरा सिलेबस का पार्ट है। इसके बाद इसी में फिर आपके अदर प्रोटोकॉल कन्वेंशन लाइन से आपको देखने होते हैं, और इसमें केवल कन्वेंशन प्रोटोकॉल नहीं है, जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से विभिन्न जहां UPSC क्वेश्चन पूछता है, और उन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के डिफरेंट जो प्रोग्राम है, जैसे यूएनईपी के कंटेक्स्ट में UPSC लगातार पूछता है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन विश्व खाद्य संगठन के कंटेक्स्ट में UPSC लगातार पूछता है, उन सबको जानना, ये लाइन से इन सबके बारे में, इनके प्रोग्राम्स के बारे में हमें जानना है, इनका विजन जानना है, वो आपके पूरे सिलेबस में है। डायनेमिक्स के तौर पर जैसे CATS, conservation assured tiger standard.
फिर इसी में जो एनवायरनमेंट के कंटेक्स्ट में विभिन्न इंडेक्सेस हैं, जो आपके करंट का पार्ट भी है पर वो एनवायरनमेंट के बेसिक का पार्ट भी है, यह है सब कुछ। फिर इसी में इसका रिलेशन फिर इंडियन लॉज से और इंडियन लॉज की हिस्ट्री सिक्वेंशियली हमें जानना है विभिन्न एक्ट और इसमें भी एनवायरनमेंट की विभिन्न पॉलिसीज। तो यहां पर एक्ट भी हमें अलग से पढ़ना है, पॉलिसीज भी अलग से पढ़नी है। और एक्ट में सिक्वेंशियली 27, 72, 74, 80, 81, 86, 91, 2002, 2006, 2010, 2016 और फिर अभी पीपीबी एंड एफआरए न्यूज में है तो वह भी। तो एक पूरी की पूरी ये सीक्वेंस, और इस सीक्वेंस में भी हर एक्ट से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन बनी है, उस ऑर्गेनाइजेशन का काम क्या है, उसका हेड कौन होता है, कब बनी है, वह हमें देखना है। एक सिक्वेंशियल वे में हमें पूरा देखना है। और इसी में फिर पॉलिसीज और फिर पॉल्यूशन के विभिन्न रूल्स जो 1986 एक्ट के द्वारा डिराइव हुए हैं, प्लास्टिक के कंटेक्स्ट में, बायोमेडिकल वेस्ट के कंटेक्स्ट में, सॉलिड वेस्ट के कंटेक्स्ट में, ई वेस्ट के कंटेक्स्ट में, यह है आपका पूरा सिलेबस। ये पीडीएफ जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, उस लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और इसी में आपका विभिन्न राष्ट्रीय नीतियां, नेशनल पॉलिसीज। अब इसके साथ साथ जैसे इंटरनेशनल में विभिन्न इंस्टीट्यूशन है, तो इंडिया में विभिन्न इंस्टीट्यूशन है, एनजीओज है, सिविल सोसाइटी है, गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस हैं, वह भी आपके सिलेबस का पार्ट बन जाते हैं UPSC में। और फिर इसमें जो मिसलेनियस जो है, जो इसमें कवर नहीं हो रहे हैं, वह भी आपके विभिन्न जो प्रोग्राम वह पार्ट बन जाते हैं। तो ये एक यूनिट है सिलेबस की आपके, ये एक यूनिट है जहां UPSC अगर 20 क्वेश्चन पूछ रहा है तो 10 से 12 क्वेश्चन इस यूनिट से पूछ रहा है। नेक्स्ट अगर हम सिलेबस की बात करें, मैंने कहा बैकग्राउंड बैक से हम चलेंगे, तो आपका सिलेबस में environment pollution pin pointed written नहीं लिखा गया है, बट UPSC क्वेश्चन पूछ रहा है, विभिन्न इकाइयों से जो पोल्यूशन हो रहा है वह पूछ रहा है। हम बेसिक्स में क्या करते हैं, केवल टाइप्स पढ़ लेते हैं, तो हमें केवल प्राइमरी और secondary pollution, non point sources pollution पता है, बट क्या हमें क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव, गुणात्मक और मात्रात्मक प्रदूषक भी पता है, वह भी हमारे सिलेबस का पार्ट है। तो ये एक डिवीजन। अब इसमें विभिन्न पॉल्यूशन के टाइप्स और उससे रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन, एयर पोल्यूशन, तो एयर पोल्यूशन में जो आपके सोर्स क्या है, इसमें विभिन्न टर्मिनोलॉजीज, और इसी में फिर आपका एयर ओजोन लेयर है, तो यहां पर ओजोन लेयर के कंटेक्स्ट में विभिन्न प्रोटोकॉल्स। अब इस एयर पोल्यूशन के साथ साथ आपके सिलेबस में फिर वाटर पोल्यूशन, वाटर पोल्यूशन के साथ नॉइज पोल्यूशन, नॉइज पोल्यूशन के साथ साथ आपके सिलेबस में solid waste, thermal pollution, marine pollution, e waste pollution, और जो डिफरेंट इंडस्ट्रीज हैं उनसे कौन-कौन से प्रदूषक उत्सर्जित होते हैं, वह भी आपके सिलेबस का पार्ट है, वह भी आपके सिलेबस का पार्ट है।
और इसमें फिर इन पोल्यूशन को दूर करने के लिए क्या उपाय, क्या रणनीतियां आपने अपनाई है, बायो रिमिडिएशन क्या होता है, जैव उपचार, और इसमें फिर आपके विभिन्न जो मेथड आपने अपनाए हैं, बायोडीजल या और भी इसमें स्कीम, वह भी आपके सिलेबस का पार्ट है। जो ये सिलेबस जो है लगातार आपका अपडेट होता रहेगा, बिकॉज एनवायरमेंट जो है एक लिविंग सिलेबस है आपका, जो आपकी घटनाओं में आसपास हो रहा है वह लगातार ऐड होता जाएगा एनवायरमेंट में, और लगातार ये सिलेबस भी जो है एनवायरमेंट का अपडेट होगा, स्टेटिक नहीं है कि आपका ये हिस्ट्री या पॉलिटी है। आज की डेट में तो वह भी स्टेटिक नहीं है, बिकॉज UPSC जो डायनेमिज्म ला रहा है हिस्ट्री और पॉलिटी जैसे डेड सब्जेक्ट्स में भी। नेक्स्ट अगर हम बात करें, नेक्स्ट आपके सिलेबस में है बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता। बट इस जैव विविधता में केवल जैव विविधता नहीं, जैव विविधता के प्रकार, टाइप, उसकी डेफिनेशन, फिर आपके आप मेजरमेंट कैसे करते हो, उसको मापते कैसे हो, आपका डिस्ट्रीब्यूशन, फिर इसी जैव विविधता में जो आपके विभिन्न टाइप्स ऑफ स्पीसीज हैं। अब इसमें यह टाइप भी तो आज की डेट में अगर 21 में जब जिस तरह UPSC ने क्वेश्चन पूछे हैं तो आपको विभिन्न क्लासिफिकेशन भी, स्पीसीज का ब्रॉड क्लासिफिकेशन भी पता होना चाहिए जो UPSC पूछ रहा है, जो यहां नहीं लिखा हुआ है। फिर बायोडाइवर्सिटी के थ्रेट, फिर अदर कंसेप्ट जो है बायोडाइवर्सिटी रिलेटेड एज इफेक्ट, हमने जो सीबीडी किया तो सीबीडी के जो भी टर्मिनोलॉजीज हैं वह भी आपके सिलेबस का जो है पार्ट बन जाती है। फिर बायोडाइवर्स एरियाज कंसेप्ट जो है आपके मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व का, बायोस्फीयर रिजर्व का, नेशनल पार्क का, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज का, आपके कम्युनिटी रिजर्व का, आपके कंजर्वेशन रिजर्व का, फिर इंडिया और इसके कंजर्वेशन एफर्ट, विभिन्न जो प्रोजेक्ट्स हमने चलाए हैं, project tiger, project elephant, project hangul, या विभिन्न स्टेट गवर्नमेंट ने जो स्कीम चलाई है वो, और इसी में आपके स्पीसीज जो न्यूज में रहते हैं, प्लस आपके integrated development of wild life habitat जिसमें 21 स्पीसीज हैं, उन सबके बारे में पूरा यह आपका बायोडाइवर्सिटी के कंटेक्स्ट में सिलेबस है। नेक्स्ट सिलेबस जो है बेसिक इकोसिस्टम जो हम पढ़ते हैं, पर इस बेसिक इकोसिस्टम में भी जो हम food chain, food web, ecology, ecological concept, individual, community, biome, जीवोम जिसे बोलते हैं, वो पढ़ते हैं, बट इसके साथ साथ डेफिनेशन भी हमें देखनी होती है। तो यह पार्ट पूरा आपका सिलेबस का है, एनवायरनमेंट का सिलेबस कवर करता है। इसका पीडीएफ आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन से देख सकते हैं।
यह ओवरऑल एनवायरनमेंट का सिलेबस है, बट इसमें भी और भी वर्तमान में जो जो चलता जाएगा उसमें अपडेशन सिलेबस में होता रहेगा। अगर हम ये पूरा करते हैं तब हम कॉन्फिडेंटली कह पाते हैं कि जो UPSC पूछ रहा है, he is not asking anything और out of the blue, but जो एक निश्चित डिफाइंड क्राइटेरिया है, एक बाउंड्री है, वहीं से UPSC जो है क्वेश्चन पूछ रहा है। वही UPSC का एनवायरनमेंट का इकोलॉजी का सिलेबस है। न केवल UPSC बट आज की डेट में जो विभिन्न पीसीएस के एग्जाम है वह भी इसी सिलेबस की तरफ जा रहे हैं। सो, ये सिलेबस पूरा था UPSC का, होप की समझा होगा, एक पूरा ब्रॉड ओवरव्यू, और इसके पिन पॉइंटेड जो है पार्ट आप सिलेबस में पूरा देख सकते हैं, जहां एक एक वर्ड जो है पूरा डिस्क्राइब किया हुआ है कि क्या-क्या आपका सिलेबस है। Thank you.